इस बार पवन भैया को लेके चलना है पंद्रह साल पीछे, जैसे पहले गाते थे वैसे इस बार हम। अरे कैले बा कमाल, हाँ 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 हाँ, कैले बा कमाल तोहर लाल घाघरा, कैले बा कमाल तोहर लाल घाघरा। हम्म, नाक के नथुनिया खोजी लाओ रे मलिनिया, गिरल बाटे गंगा जी के तीरवा। अरे तो भक्ति भक्ति लगना चाहिए ना, भक्ति में लगना चाहिए।
भक्तिमय होना चाहिए,
आप भजन करने जा रहे हैं, माता की आरती कर रहे हैं, माता का पूजा कर रहे हैं, तो वो चीज़ दिखना चाहिए उसमें। और ढिचिम ढिचिम ढाचुम ढुचुम कर दिए, वो कोई गाना हुआ है?
दिल से। नमस्कार प्रणाम, मैं छोटू तबाही और आप देख रहे हैं Tabahi News Bhojpuri। अभी मैं मौजूद हूं पटना के मशहूर डायरेक्टर छोटू रावत जी के स्टूडियो पर, जो कि पवन सिंह के एक भक्ति गाना आया है सातो रे बहिनिया अली, वही सातो बहिनिया अली जो कि काफ़ी ट्रेंड कर रहा है तीन नंबर पे और अभी एक नंबर पे वो ट्रेंड कर रहा है म्यूजिक सेक्शन में। और देखिए यहाँ पे अभी मौजूद है हमारे म्यूजिक डायरेक्टर छोटू रावत जी हमारे साथ मौजूद हैं और उनसे भी मैं कुछ मिलने का प्रयास करूंगा। सर सबसे पहले तो आपको धन्यवाद और बधाई है।
बहुत बहुत धन्यवाद। तबाही, Tabahi News के सारे दर्शकों को मेरा बहुत सारा प्यार दुलार और आशीर्वाद की कामना करते हैं। प्रणाम।
आपका एक गाना काफ़ी ट्रेंड कर रहा है आज, जो भक्ति गाने आए हैं मतलब कि दशहरा पूजा में पवन सिंह का सातों बहिनी आईली, तो मतलब ये आपने म्यूजिक बजाया, इसके लिए तो आपको दिल से धन्यवाद हमारी तरफ से है।
हाँ जी, हाँ जी। मुझे भी बहुत खुशी हुआ कि ये गाना अभी नंबर वन ट्रेंडिंग पे, आ, मेन ट्रेंडिंग पे और म्यूज़िक पे तीन नंबर पे चल रहा है।
हम्म, हम्म, हम्म,
दर्शकों का बहुत ज़्यादा प्यार मिल रहा है मुझे।
हम्म।
मैं गदगद हूँ, बहुत मज़ा आ रहा है। मैं शुक्रिया अदा कर
छोटू भैया आप ये बताइए, देखिए यही म्यूजिक डायरेक्टर हैं छोटू रावत जी, शायद हाथ का जादूगर हैं, क्योंकि जिनके ऊपर ये हाथ रख देते हैं वो समझिए वो सोना ही हो जाता है। तो इनको मैं काफ़ी दिन से फॉलो कर रहा था और काफ़ी इनका बहुत बड़ा फैन था छोटू सर का, जो कि इनका स्टूडियो यहाँ पे मौजूद है। इसी स्टूडियो से पवन सिंह के नज़र मिलाओ बबुआन से और ना जाने कितने गाने कितने स्टार लोगों को ये गाने को अपने दिए और म्यूजिक बजाएं। तो सर ये म्यूजिक आपने जो बजाया आज सातों बहनियाँ आईली, मतलब ये माइंड में ख्याल कैसे आया कैसा ही म्यूजिक बजाना होगा?
जी जी। अ, ख्याल इसलिए आया कि बहुत सारे दर्शकों का कमेंट्स वगैरह हम देखते रहते थे कि क्या है इस बार जो देवी गीत है,
डाउन नहीं ना बढ़ा रहा है। हम्म,
भैया का जो आ रहा है देवी गीत, पवन सिंह का देवी गीत इस बार आना चाहिए। तो पहले जो गाते थे भैया, पवन सिंह भैया जो पहले गाते थे, हाँ जी हाँ जी, तो वैसा आना चाहिए।
हम्म। थोड़ा सा चेयर भी ऐसे कर लीजिए हल्का। छः छः जी।
हम्म, तो हम तो म्यूज़िक डायरेक्टर से पहले भैया के फ़ैन हैं, बहुत बड़े फ़ैन हैं। तो हम भी सोचे कि इस बार अगर मुझे अगर मौका मिला देवी गीत करने के लिए भैया का, पवन भैया का, तो मैं इस बार कुछ ऐसा बनाऊंगा जो स्पेशली मुझे पसंद है और जो पुराने श्रोता जो उनके हैं, जो जो बहुत उनका बहुत बड़े फ़ैन हैं, जो उन उनको दिल में बसा कर रखे हैं, भगवान की तरह पूजते हैं, उनसे अभी अभी पहले इतने सारे गाने आए मार्केट में, लेकिन भैया का जो गाना आया तो आपने देखा, लग रहा है कि अब दशहरा शुरू हो गया।
हम्म, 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 बिल्कुल। आज मुझे वो गाने ऐसे मुझे सुनाई दिए कि एक मैं न्यूज़ के ही माध्यम से नहीं, मैं दिल से बोल रहा हूँ कि वो गाने में जिस तरह से आपने म्यूजिक को बजाया और pawansingh जी ने जिस तरह से हारमोनियम पर बैठकर पारंपरिक गीत की तरह उस उन्होंने उस गाने को सजाया है, और Arun Bihari जो कि कलम के जादूगर तो हैं ही, उन्होंने अच्छे से शब्दों को लिखा है और आपने म्यूजिक बजा दिया।
तो
क्या चार्ज चांद लगा दिए भैया।
बस बस सबका प्यार आशीर्वाद है।
आज कितना खुशी हो रहा है कि आपका ये म्यूजिक भक्ति गाने ट्रेंड कर रहे हैं।
बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा, मतलब मैं कह नहीं सकता हूँ कि मैं इतना खुश हूँ। और अभी भैया का ही काम कर रहा हूँ।
हम्म,
एक दो भजन आज शायद एक और गाना उनका रिलीज़ हुआ है ना, और भी गाने उनके आज आज हाँ, लाल घाघरा तो अभी ट्रेंडिंग में ही चल रहा है और बहुत सारे उस गाने को भी पसंद कर रहे हैं लोग।
हम्म। लाल घाघरा भी एक रिलीज हुआ है। हम्म,
लेकिन देवी गीत जो है अभी और भी भैया शूट कर रहे हैं, आज या कल शूट करेंगे और भी कंटिन्यू कंटिन्यू अभी गाना उनका आते रहेगा।
मतलब दशहरा में
एक एक दिन दो दिन गैप करके कंटिन्यू देवी गीत आते रहेगा।
मतलब कि भर दशहरा दर्शकों को झूमने के लिए काफ़ी मौका मिलेगा।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ, मतलब ज़्यादातर पचरा, मैंने जो गाने बनाए हैं वो ज़्यादातर पचरा है, जो पुराने लोग पसंद करते थे, पहले जो भैया गाते थे, पहले बहुत पहले, जो जो गाने दिल को सुकून मिलता था, मज़ा आता था सुन के, लगता था कि अब होली आ गया।
हम्म, हम्म,
जब उनका गाना होली आता था तो लगता था अब होली आ गया।
हम्म,
दशहरा में उनका देवी भजन आया तो अब लगता है कि अब दशहरा आ गया। तो वैसे ही ये ये जो भजन आया तो अब लगने लगा कि दशहरा आ गया है। उसी तरह जितने सारे गाने अभी मैंने जो बनाए हैं और Arun Bihari जी ने लिखा है, तो सारे गाने लगभग लगभग ऐसा ही है, पचरा गाना ही है और बहुत जल्द रिकॉर्ड भी होने वाला है और हो सकता है कल शूट हो और भी गाने का।
हम्म, हम्म। अच्छा, आपने जो भक्ति गाने को जो म्यूजिक बनाए थे आप, कितना समय लगा और ऐसा ही रिदम आपने क्यों चूज किया?
<clears throat> समय समय तो भाई काफ़ी लगता है भैया के काम करने में, क्योंकि उनके काम में हमें लगता है कि अ, कुछ अच्छा चीज़, कुछ वेरिएशन, चूँकि गाने तो बहुत सारे बन रहे हैं, लेकिन मेरा हमेशा सोच रहता है कि अगर मैं कुछ अगर मार्केट में दूँ तो लोग कहें कि हाँ छोटू रावत अगर म्यूज़िक एक ही म्यूज़िक देता है तो उसमें कुछ वेरिएशन होता है। मुझे व्यू नहीं चाहिए, मैं व्यू नहीं देखता हूँ, मुझे ये चीज़ चाहिए कि लोगों को कितना मज़ा आ रहा है।
हम्म।
व्यू से गाना क्या होता है, बहुत हिट हो जाता है, लोग कहते हैं कि ब- फलाना का व्यू इतना आ गया, यू ये इतना आ गया, लेकिन हम व्यूज़ नहीं देखते हैं। मैं अपने दिल के सुकून के लिए गाना बनाता हूँ, मुझे जो अच्छा लगता है ना वही चीज़ बनाता हूँ।
कहीं ना कहीं ये म्यूजिक जिस तरीके से बज रहे हैं, बिल्कुल लग रहा है कि दिल का आवाज़ निकल रहा है। और पवन सिंह जी तो दिल से मतलब कि कलेजा ही निकाल देते हैं भक्ति में।
भाई दिल से बनाया है तो दिल से लगेगा ही, दिल से जब बनाया है तो दिल को लगेगा ही, और भैया दिल से गा दिए हैं।
हम्म। सर आप भी मतलब कि दौर चलते हैं, काफ़ी धूम धड़ाका, डीजे ट्रैक, कौन कौन से बहुत सारे पैटर्न चलते हैं, लेकिन आपने भक्ति में यही चूज क्यों किया और ट्रेंड भी काफ़ी हो गया?
<laughs> अरे तो भक्ति भक्ति लगना चाहिए ना, भक्ति में लगना चाहिए।
भक्तिमय होना चाहिए
आप भजन करने जा रहे हैं, माता की आरती कर रहे हैं, माता का पूजा कर रहे हैं, तो वो चीज़ दिखना चाहिए उसमें। और ढिचिम ढिचिम ढाचुम ढुचुम कर दिए, वो कोई गाना हुआ है?
दिल से।
अरे गाना की लगे कि हाँ दशहरा शुरू हो गया, वो लगना चाहिए, भक्तिमय लगना चाहिए, एकदम कान कर्ण प्रिय लगना चाहिए, मीठा लगना चाहिए।
जी थोड़ा चाहूँगा छोटू रावत सर के थोड़ा सा आवाज़ में, क्योंकि म्यूजिक इन्होंने ही बनाया और काफ़ी उसमें अपने मटेरियल को डाले हैं, थोड़ा दर्शकों को हो जाए अगर वो लाइन सातों बहनियाँ आईली तो बहुत अच्छा होगा दर्शकों के लिए।
सर देखिए, हम लोग हैं क्या ना कि हम लोग कंपोज़ करते हैं और ऐसे बहुत सारे गाने कंपोज़ करते हैं, तो दिमाग में याद नहीं रहता है, माइंड में याद नहीं रहता है कि क्या गाना हमने बनाया है। अभी आप अचानक एंट्री ले लिए, हम कुछ और कर रहे थे और भैया का ही गाना कर रहे थे, अब मेरे दिमाग में वही गाना चल रहा है और अभी तो हमको सुनना पड़ेगा। वो एक लाइन सुनाते हैं और उसको हम, हम भी खुद भी सुन लेते हैं और आपको भी सुनाते हैं।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। जी बिल्कुल। देखिए मैं लाइव अभी दिखा रहा हूँ सातों रे बहनिया इसी स्टूडियो से गाने का ट्रैक बने थे और छोटू रावत सर ने बनाए थे गाने को और काफ़ी वो ट्रेंड कर रहे हैं गाने। अ, मैं कैमरामैन से चाहूँगा कि थोड़ा नज़र को टिकाए रखे इस स्क्रीन पर, क्योंकि छोटू रावत सर ने वो गाने को जिस तरीके से कंपोज किए हैं म्यूजिक, और इतना भयानक और इतना शानदार तरीके से कि शायद उस गाने का जितना भी मैं तारीफ़ करूं भक्ति के माध्यम से तो शायद वो कम होगा। बस भैया रोक दीजिए, गाना को बंद कर दीजिए, कॉपीराइट। नाक के नथुनिया खोज लाओ रे मलिनिया, गिरल बाटे गंगा जी के तीरवा।
हाँ जी, हाँ जी, गंगा जी के तीरवा।
जी मतलब ये गाने में मतलब कि क्या दर्शाना चाहे हैं पवन सिंह और आप सभी ने टीम को मिल मिलकर, आप सभी टीम मिलकर।
द- देखिए दर्शाना क्या है, भक्ति में पारंपरिक चीज़ है, पारंपरिक बातें हैं, जो देवी पचरा गीत है, ये पचरा में जो जो शब्द यूज होता है वो वो चीज़ इसमें।
हम्म। थोड़ा ये लाइन ही अगर हो जाए कि नाक के नथुनिया खोज लाओ रे मलिनिया गिरल बटे गंगा के तीरवा, अपने आवाज़ में थोड़ा सा तो दर्शकों को काफ़ी सुकून मिलेंगे, क्योंकि पवन सिंह तो अभी हमारे पास नहीं है, तो मैं सोच रहा हूँ कि कम से कम आपके ही माध्यम से हो जाए।
हम्म, हम्म, नाक के नथुनिया खोजी लाओ रे मलिनिया, गिरल बाटे गंगा जी के तीरवा।
वाह, क्या बात है।
बस बस।
देखिए छोटू रावत सर ने काफ़ी इस गाने को अच्छी तरीके से सजाया और लास्ट में इनके मुंह से मैं गाने को सुन भी लिया, लेकिन थोड़ा दर्शकों को सर ये भी हो जाए कि लाल घाघरा वाला अगर दो लाइन pawansingh का, क्योंकि उनके फैन काफ़ी उस गाने को भी प्यार दिए हैं।
अरे कैले बा कमाल, हाँ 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 हाँ, कैले बा कमाल तोहर लाल घाघरा, कैले बा कमाल तोहर लाल घाघरा।
जी तो चलिए, ये थे हमारे साथ में छोटू रावत सर, जो कि म्यूजिक डायरेक्टर काफ़ी सीनियर रहे हैं इस इंडस्ट्री का, और इन्होंने काफ़ी शानदार तरीके से गाने को सजाए और काफ़ी मैं इनको धन्यवाद देना चाहूँ, चाहूँगा, बधाई देना चाहूँगा कि आपने भक्ति गाने को ट्रेंड में ला दिया, इसलिए सभी का दिल आपने जीतने का काम
अरे हमने नहीं सर, हमने नहीं, हमारे जितने भी श्रोता समाज भगवान हैं, उन्होंने उन्होंने हम सिर्फ कोशिश करते हैं, बाकी सब श्रोता के हाथों में है।
नहीं प्रयास आपका, बाकी जनता तो आशीर्वाद। जी।
और अगर वो लोग चाह जो चाहे <laughs> लेकिन हाँ, इसमें जितने भी टीम काम किए हैं, जैसे राइटर हैं हमारे Arun Bihari जी, मैं हो गया, पवन भैया हो गए, पवन भैया के साथ में और भी सारे लोग हैं, video director पवन पाल, और भी सा, सारे लोग हैं, जितने भी टीम वर्क है, कंपनी मालिक जो हैं, कंपनी के लोग हैं, वेव म्यूज़िक जो भी हैं, सारे लोग, सबका एक योगदान इस गाने के लिए शुरू से बना रहा है कि इस गाने को बहुत प्यारा बनाना है और कुछ करना है इस बार पुराने तरीके से, कि इस बार पवन भैया को लेके चलना है पंद्रह साल पीछे, जैसे पहले गाते थे वैसे इस बार हम लोग को देना है ये गाना, और हम लोगों ने ये दिया और काफ़ी ज़्यादा रिस्पॉन्स मिल रहा है इस गाने को। हम एक बार फिर से सबको धन्यवाद देना चाहेंगे और लव you.
चलिए, तो ये थे हमारे साथ में म्यूजिक डायरेक्टर छोटू रावत जी, जो कि काफ़ी शानदार तरीके से अपने जवाब को दिए और गाने इनके भक्ति काफ़ी बज रहे हैं, Sato bahiniya aaili pawansingh का, और अभी ट्रेंड भी कर रहा है। तो भक्ति गाने जाइए, खूब प्यार से बात दीजिए भर भर के, और हम लोग को भी प्यार से बात दीजिए। तो जाते जाते हमारे चैनल के बारे में और दर्शकों को क्या कहना चाहेंगे?
बस बस आपका चैनल यूं ही चलता रहे, Tabahi Tabahi News, और तबाही मचाते रहिए एकदम गर्दा गर्दा।
Bhojpuri.
जय हो तबाही।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। और कैमरामैन राहुल के साथ मैं छोटू तबाही, और आप देख रहे थे Tabahi News Bhojpuri.